SNLIVE, सच सबसे आगे।
मित्रों प्रणाम, मैं टूना जी पांडे, पूर्व MLC Siwan bihar. बहुत दिनों के बाद आप लोगों के सामने LIVE आने का मेन कारण यही रहा। आप देख रहे हैं bihar में जहरीली शराब पीने से कितने लोगों का मौत हो गया और रोज ड्रामा चल रहा है विधानसभा में। हमारे देश के मुखिया माननीय मुख्यमंत्री जी के विषय में हमें तो कुछ नहीं कहने के सोचे हुए थे कि नहीं कहेंगे, लेकिन वह ऐसा काम करते हैं, किस तरह से वो बगैर संवेदनहीनता दिखाते हैं bihar की जनता के प्रति। वो किस तरह से सदन में चिल्लाकर कह रहे हैं, बाहर चिल्लाकर कह रहे हैं, जो पिएगा सो मरेगा। मने इतने मुख्यमंत्री असंवेदनशील हो जाएंगे, मने किसी ने सोचा भी नहीं था। ये देश का पहला, मने देश का सबसे पहला मुद्दा होगा या देश का पहला मुख्यमंत्री होंगे जो इस भाषा का प्रयोग कर रहे हैं कि जो पिएगा सो मरेगा। हमें तो उस भाषा का प्रयोग नहीं करना चाहिए जिस भाषा का प्रयोग किए हैं। इनके घर में आए कैजुअलिटी अगर होती तो इनको समझ में आता कि कैजुअलिटी का मतलब क्या होता है। इनका तो अपना ना घर है, ना द्वार है, ना परिवार है। एक बेटा है सो भी क्या है सबको पता है। पत्नी से इनका कितना अच्छा संबंध रहा सो सबको पता है। एक पारिवारिक व्यक्ति तो है नहीं कि परिवार का दुख दर्द समझें। ये तो अहंकार से परिपूर्ण व्यक्ति हैं। इनको अपने फैसले पर पुनः विचार करना चाहिए कि किस भाषा का प्रयोग कर रहे हैं ये। और bihar की जनता से इनको माफी मांगना चाहिए। छपरा में इतने लोग मर गए, सिवान में भी इतने लोग मर रहे हैं जो सीमावर्ती क्षेत्र है छपरा से। आखिर शराब जहरीली आती कहां से है? शराबबंदी जब bihar में आप लागू किए हैं, आपने क्यों नहीं कहा कि जो गांजा पिएगा सो मरेगा? आपने ये शब्द नहीं बोला। जो नशा करेगा सो मरेगा, ये तो आपने नहीं कहा। आपने कहा जो शराब पिएगा सो मरेगा। आप एक बात बताइए माननीय मुख्यमंत्री महोदय, इलेक्शन आता है ना तो दस हजार बीस हजार रुपया कोई जेब में चुरा कर ले जाता है, फिर भी पुलिस चाहती है तो उसको पकड़ लेती है। कोई लाख दो लाख रुपया लेकर नहीं घूम सकता, घूम सकता है इलेक्शन में। लेकिन दारू इतनी बड़ी खेप में bihar में आ जा रही है और आपकी पुलिस, आपका प्रशासन उसे पकड़ नहीं पा रहा है। ये किसकी कमजोरी है?
दारू जिसके घर में पकड़ा जाए उस पर केस कर दिया जाए, और जिसके राज में पकड़ा जाए उसके मुखिया पर केस होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए। हम बिहार की जनता से ये मांग करेंगे और आग्रह करेंगे कि आप लोग अपना अपना मंतव्य जरूर दें कि जिसके राज्य में दारू पकड़ा जाए, जहां शराबबंदी है और इतने लोग मर जा रहे हैं, तो उस देश के मुखिया पर प्राथमिकी दर्ज होनी चाहिए कि नहीं हत्या का। ये तो सीधे सीधे माननीय मुख्यमंत्री महोदय गरीब गुरबा चाहे बिहार की जनता को हत्या करा रहे हैं। चार लाख, पांच लाख, छह लाख कितने लोग इन्होंने जेल में बंद कर रखे भेड़ बकरियों के तरह, फिर भी शराब नहीं रुक रही है। कहीं ना कहीं इनके प्रशासन की विफलता है। शराब उस थाना के प्रभारी को आपने क्यों नहीं बर्खास्त कर रहे हैं? निलंबन से कोई काम नहीं चलेगा। आप में अगर थोड़ा भी संवेदनशीलता रहता, थोड़ा भी प्रशासन चलाने की आप में कैपेसिटी अब बची रहती, वो तो भाजपा के बदौलत जो थोड़ा बहुत आप चला रहे थे, जो सीखे हुए थे, सो भी खत्म हो गया आपका। कम से कम आप अपने थाना प्रभारी, आप बताइए, जहां दारू पीकर चौकीदार मर जाता है, चौकीदार तो आप ही का है ना, जहां दारू पीकर चौकीदार मर जाता है, इसका मतलब क्या हुआ? थाना दारू बिकवा रही है, नीचे से ऊपर तक पैसा दे रही होगी, तभी ना दारू बिक रहा सर। तो आप थाना प्रभारी को बर्खास्त नहीं कर रहे हैं, निलंबन करने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। आप वहां के प्रशासन एसपी को बर्खास्त नहीं कर रहे हैं। आप अपनी नैतिक जिम्मेदारी लेते हुए आप इस्तीफा देने के लिए तैयार नहीं हैं। लगता है आपको जबरदस्ती गद्दी से बिहार की जनता आंदोलन करके उतारेगी, तब आप मानिएगा। आपको थोड़ा भी संवेदनशील नहीं है माननीय मुख्यमंत्री जी। हमें तो तरस आती है आपके जैसे लोगों पर। मैं तो बहुत दिन से आपके पक्ष में, विपक्ष में या आपके नाम भी नहीं लेना चाहता था, लेकिन आप इस तरह से बयान देंगे विधानसभा में, विपक्षी नेताओं को तुम तड़ाक उतर जाएंगे, जैसा लगता है कि बिहार का राजा आप हैं। आपके जैसा निर्धन व्यक्ति, जो परिवार से निर्धन है, जो समाज से निर्धन है, जो जबान से निर्धन है, आपके पास है क्या अहंकार के अलावा? पिछले जन्म के सौभाग्यशाली हैं कि कभी आपको बीजेपी तो कभी आपको आरजेडी मुख्यमंत्री स्वीकार कर लेती है। ये पिछले जन्म की आपकी कमाई है, इस जन्म की जन्म जो आप कमाई की, अगले जन्म में आप नाली का कीड़ा बनकर जन्म लीजिएगा। जो आपकी प्रवृत्ति है, आप राजा का हैसियत के रूप में सदन में एक विपक्ष के नेता को किस तरह, किस भाषा में आप प्रयोग कर रहे हैं, आपको थोड़ी भी संवेदनशीलता नहीं है, बिहार की जनता के प्रति संवेदनशीलता नहीं है। आपने कहा कि औरतें आई और हमें कही हमने दारूबंदी कर दिया, और बिहार में अब जितनी औरतें की मांग उजर रही है, जितने बहन के भाइयों की कलाई सुनी हो रही है, मुख्यमंत्री जी इसका जवाब कौन देगा? इसका जवाब कौन देगा आप बताएं।
आप कहते हैं कि औरतें आई, आपने बंद कर दिया, बहुत अच्छा किया आपने बंद कर दिया, हम लोग भी सपोर्ट किए थे, आपने बंद कर दिया। लेकिन जो आप जिन औरतों का मांग उजर रहा है उनका क्या फर्क पड़ता है, सो बताइए, उनकी क्या गलती है, उस पर आप क्या कार्रवाई कर रहे हैं? एक व्यक्ति अगर वो गलत किया, दारू पी रहा है, आ दारू बेच रहा है, उसको क्या करिएगा, गोदी में बैठाइएगा? आपने एक बार भी बयान नहीं दिया कि जो दारू बेच रहा है उसको फांसी पर हम लटकाएंगे। आपने कहा जो पिएगा वो मरेगा। धन्य है मुख्यमंत्री महोदय, शर्म तो आप नाम का चीज आपके पास है नहीं, दूर दूर तक नहीं है। हम तो तमाम बीजेपी के, आरजेडी के, चाहे तमाम वर्ग के नेताओं से आग्रह करेंगे, बिहार की पूरी जनता से आग्रह करेंगे कि ऐसे मुख्यमंत्री को जिस तरह गद्दाफी को गद्दी से उतारा गया, उस तरह ऐसे माननीय बिहार के मुख्यमंत्री को गद्दाफी गद्दाफी जैसा व्यवहार करके इनको गद्दी से उतारा जाए। ये गद्दाफी से कम नहीं है, ये आतंकवादी टाइप के व्यक्ति हो गए हैं। जिस तरह इनके पास असंवेदनशीलता है, तमाम पचासों साठों आदमी मर गए, उनकी औरतें की क्या गुजर बीत रही होगी, और ये संवेदनहीनता की पराकाष्ठा पार कर गए हैं माननीय मुख्यमंत्री महोदय। आप घमंड से परिपूर्ण हैं और आपका घमंड टूटेगा, बिहार की जनता तोड़ेगी। आने दीजिए हम लोगों को सक्रिय रूप में थोड़ा सा, फिर आपको हम लोग बताएंगे कैसे बिहार चलता है। आपको थोड़ा भी अपने आप में नहीं लग रहा कि आप क्या बात बोल रहे हैं, भाषण बोल रहे हैं। अब क्यों नहीं बोले कि जो दारू बेचेगा उसको फांसी पर लटकाएंगे? उड़ाउ रिश्तेदार हलो जे दरुइया बेचता ही थलो राउर। आपको घमंड है कि बीजेपी नहीं हमको सपोर्ट करता, आरजेडी करेगी, आरजेडी नहीं करेगी तो बीजेपी करेगी, ये आपको घमंड है। दोनों दलों में जैसा दिमाग बैठ जाएगा और बिहार की जनता बुझ गई है, आपको तिहत्तर से तैंतालीस पर ला दिया, अभी आपको अकिल नहीं खुल रहा है। दारूबंदी के बाद ना आप आए सत्तर तिहत्तर से तैंतालीस, कहते थे झगड़ा हो रहा, करता था झंझट हो रहा है। हमें नहीं करें कि आप दारू खोल दीजिए, आप बंद रखिए। अगर आप में मुख्यमंत्री महोदय, हम चुनौती दे रहे हैं आपको, हम चुनौती दे रहे हैं आपको, हमें आप गंभीरता से लेंगे, इतना छोटा नहीं समझेंगे टूना पांडे को। आप में अगर थोड़ा भी संवेदनशीलता है, आज दारू माफियाओं के प्रति अगर आप थोड़ा भी मतलब अपना एथी दिखाना चाहते हैं, प्रशासन कड़ाई, आप कहते हैं ना जो पिएगा सो मर जाएगा। कल अपने एमपी, एमएलए, विधायक, पूर्व विधायक, पार्टी का जिलाध्यक्ष, सारे लोगों को आप नार्को टेस्ट कराइए, देखिए कितने लोग दारू पीते हैं, कितने लोग नहीं पीते हैं। है आप में हिम्मत क्या ये बात करने का? नहीं हिम्मत है माननीय मुख्यमंत्री महोदय। आप पिछले दरवाजे से मुख्यमंत्री बनने वाले हैं।
और आपके चरित्र के विषय में तो पूरी दुनिया जान रही है किस चरित्र के व्यक्ति हैं, और इस चरित्र के व्यक्ति से यही आशा रखा जा सकता है किसी भाषा का प्रयोग करेंगे। आपके घर में अगर कोई कैजुअलिटी होता, कोई मरता, तो आपको समझ में आता कि एक परिवार के एक व्यक्ति को बिछड़ने का क्या दर्द होता है। आप जले पर नमक छिड़ रहे हैं माननीय मुख्यमंत्री महोदय। हमें आपके ऊपर उस कठोर भाषा का प्रयोग नहीं करना चाहिए। बिहार आपके, माने अब क्या कहें, भाषा तो बहुत लूज टॉक है, नहीं बोल पा रहे हैं। आपका जिम्मेदारी हो गया है बिहार। बिहार की जनता आपके बंधुआ मजदूर हो गए हैं। बिहार की जनता से हाथ जोड़कर आग्रह करेंगे, इस व्यक्ति को गद्दाफी जैसा आप लोग हाल करिए, गद्दी से उतारिए सब लोग मिलकर के। धावा बोलिए मुख्यमंत्री निवास पर, हम सारे लोग आप लोगों के साथ रहेंगे। इसका अगुवाई करने वाला एक व्यक्ति चाहिए, या हमें आप कहिए हम अगुवाई करते हैं। और भारत, स्वतंत्र भारत में ये पहला ऐसा असंवेदनशील मुख्यमंत्री है जो इस तरह की भाषा प्रयोग किए, और इनको हम लोग गद्दी से उतारेंगे। एक बार मुख्यमंत्री निवास पर हम लोग हमला बोलेंगे, कोई मीडिया, कोई प्रशासन, कोई कुछ नहीं कर पाएगा। सब लोग हम लोग को सपोर्ट करेगा, क्योंकि सब लोग इस व्यक्ति से त्रस्त हैं। इस व्यक्ति को जब तक हम लोग गद्दी से नहीं उतारेंगे, ये व्यक्ति इधर से उधर करता रहेगा। भाषा, भाषा का इनके पास कोई भी नैतिक अधिकार नहीं है कि आप किस भाषा का प्रयोग कहां करते हैं। इनके पास कोई संवेदनशीलता नहीं है। असंवेदनशील मुख्यमंत्री बने हुए हैं। किस घमंड से ये बात बोल दिए, जिसके घर में इतने लोग उजड़ गए, जिसके छोटे छोटे बच्चे अनाथ हो गए, जिसकी पत्नियां बेवा हो गई, जिसके भाई अनाथ हो गए, जिसकी बहन अनाथ हो गई, उस परिवार के विषय में बोल रहे हैं जो पिएगा सो मरेगा। माननीय मुख्यमंत्री महोदय, हिम्मत है तो पहले अपना ही नार्को टेस्ट कराइए ना। शर्म और हिम्मत है आप में। आप बहुत ज्यादा नशाबंदी पर आप जोर दे रहे हैं, हकीकत बात है नशाबंदी नहीं होनी चाहिए, स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, गांजा भी स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होता है। आप जो भी सिवान बिहार में प्रतिबंधित नशा है उसको आपके एमपी, एमएलए, विधायक, जिला अध्यक्ष और आप यूज किए हैं कि नहीं, आप इसका नार्को टेस्ट कराइए। कल आप ऐलान करिए bihar की जनता के साथ कि हम नार्को टेस्ट अपना कराने चल रहे हैं, और सारे विधान मंडल दल के नेता और विधान परिषद दल के नेता चले हमारे साथ नार्को टेस्ट कराएं। तब हम लोग समझेंगे कि आप सच्चे रूप से एक अच्छे कार्यकर्ता के रूप में बिहार के अच्छे भविष्य के विषय में आप सोचते हैं। आप ऐसा कभी नहीं कर सकते हैं, क्योंकि आप स्वयं यूज करते हैं। आप, हम आपको आरोप लगाते हैं इस बात को, आप गांजा का उपयोग स्वयं करते हैं और गांजा के नशा में आप कोई ना कोई भाषण देते हैं, नशा के, गांजा के नशा में आप ऐसा फैसला लेते हैं। आपके ऊपर बिहार में जितने जहरीली कांड से लोग मरे हैं उसका केस मुकदमा हत्या का आपके ऊपर चलना चाहिए। उस परिवार के लोगों से हम आग्रह करेंगे और बिहार के तमाम समाजसेवी और तमाम बुद्धिजीवी नेताओं से मांग करेंगे, जो किसी दल के हों, किसी पार्टी के हों, कि आप लोग आगे आइए और हर परिवार से हत्या का एक मुकदमा तीन सौ दो डाला जाए मुख्यमंत्री महोदय पर। मुख्यमंत्री महोदय का समझ में आ जाए कि जनता जब जागती है तो बड़े बड़े को तख्ता पलट जाता है, बड़े बड़े अभिमानी पुरुष घमंड उनको चकनाचूर जनता कर देती है। जनता में इतनी ताकत होती है। माननीय मुख्यमंत्री महोदय, आप अपनी आंख खोलिए और देखिए बिहार की जनता किस तरह कराह रही है। आप कम से कम नहीं कुछ कर सकते हैं, उनके प्रति सहानुभूति तो आपकी रह सकती है। वहां का थाना प्रभारी आपका रिश्तेदार है, वहां का एसपी आपका रिश्तेदार है, क्यों नहीं आप बर्खास्त किए एसपी को और वहां का थाना प्रभारी को? बगैर एसपी, बगैर थाना प्रभारी, बगैर प्रशासन के दारू बिक सकता है कहीं? दारू उड़ कर आता है, ये कहीं ना कहीं से आता है। और जानते हैं आप हमसे कहने वाले हैं कि हम क्षतिपूर्ति टूना जी आपको देंगे। बिहार के जितने बिजनेसमैन को आपने बर्बाद किया, सारा आह आपको पड़ेगा और पड़ रहा है, ये आप जान जाइए। हम लोग दारू बेचते, ठेकेदारी करते थे, आप बेचते थे तो अपने मन से, आप लाइसेंस देते थे, आप नियम का हवाला देकर सारा पैसा हम लोग का हड़प लिए, सारा हम लोगों का डेथी बंद कर दिए, आप हम लोग पैसा वापस कर दिए रहते, आपको यही ना लगा कि हम लोग छोटे व्यक्ति आपसे नहीं लड़ पाएंगे। बिहार की जनता आपसे लड़ेगी और आपका वो हाल करेगी कि जो आने वाले सात पीढ़ी के मुख्यमंत्री लोग याद रखेगा कि बिहार के जनता के साथ अभद्र करने, व्यवहार करने का और अन्याय करने का सजा क्या होती है। और ये सजा आपको भुगतना पड़ेगा माननीय मुख्यमंत्री महोदय। और थोड़ा उम्र आने दीजिए, आपका जब अंतिम समय आएगा ना, किस तरह से आप ऊपर जाइएगा अंतिम समय में, आप एक एक पाप कीड़ा बनकर आपको काटेगा, एक एक पाप आपके शरीर में कीड़ा बनकर काटेगा माननीय मुख्यमंत्री महोदय। आप इतने घमंड होकर के, कोई आदमी जब ऊपर जाता है उस परिवार के प्रति सबको सहानुभूति रहता है, सब लोग रोता है, सब लोग कहता है कि भाई वो चले गए, उसके परिवार का क्या होगा। आप कहते हैं जो पीती, पिएगा सो मरेगा, और जो बेचेगा सो आपके कोठी में बैठेगा, आपका गोदी में रहेगा। वो जो बेचेगा वो आपके गोदी में रहेगा। हम तो एक ही एग्जाम्पल दिए आपको, चुनाव जब आता है एक लाख रुपया अगर आप जेब में लेकर चलते हैं, पुलिस तुरंत पकड़ लेती है। और इतनी बड़ी शराब की खेप बिहार में चली आ जा रही है और आपके पुलिस प्रशासन को नहीं पता है, नहीं पता है पुलिस प्रशासन का। इतना गांजा का खेप आता है बिहार में, आपको नहीं पता है। गांजा प्रतिबंधित है।
माननीय मुख्यमंत्री महोदय, हमें तो बहुत लोग कहता है और आपको भी लगता होगा कि हम आ, आ, कुछ एथी बोल रहे हैं आपके प्रति। हमारे दिल टूटा है, एकदम जल रहा दिल। छपरा का जहरीली कांड दे करके, सिवान में जहरीली कांड दे करके हमारा रोजी रोटी आप नहीं देते हैं। लेकिन हम एक बिहार के निवासी हैं, बिहार के वासी हैं, जननेता रह चुके हैं, एमएलसी रह चुके हैं, अभी भी हम जनता की प्रतिनिधित्व करते हैं कि भाई हम जनता के प्रति आवाज उठाते हैं उनका। हमें बहुत दर्द है आपके इस भाषण से, इस भाषा से, जो भाषा आपने विधानसभा में प्रयोग किया, विजय कुमार सिन्हा जी के प्रति प्रयोग किया, और विजय कुमार सिन्हा जी के घर पर एक सौ आठ पेटी अब दारू पकड़ा गया, सुनते हैं कि जो आपके खिलाफ उठाएगा उसका यही हाल आप करिएगा। ऊपर से डरिए माननीय मुख्यमंत्री महोदय, ऊपर वाले से डरिए, ऊपर वाले से डरिए। सोचिए कि पिछले जन्म में आप कौन सा पुण्य किए थे कि इस जन्म में इतना अच्छा आपको जिंदगी मिला, और क्यों इस जन्म में अपनी जिंदगी को आप पाप नर्क मिला रहे हैं। आप शराबबंदी लागू करिए, लेकिन जो शराब बेच रहे हैं, जो शराब ला रहे हैं, उनको आप फांसी पर लटकाइए अविलंब तुरंत। और जिस जिला में, जिस थाना में शराब पकड़ी जा रही है, उस थाना प्रभारी को आप बर्खास्त करिए, वहां के चौकीदार को बर्खास्त करिए। जब आपका चौकीदार जहरीली दारू पीकर मर जाता है, आपको क्या लगता है प्रशासन आपसे ढीली हो गई है? प्रशासन का बागडोर आपके हाथ में नहीं है। आप उसी नेताओं को तंग कर रहे हैं जो आपको रास्ता दिखाने का काम करता है। मुख्यमंत्री महोदय, हमारी बात आपको कड़वा लग रही है, लेकिन बात हमारी सत्य है। आप सोइएगा तो अपने दिल पर हाथ रखकर सोचिएगा, टूना पांडे ने हमारे विषय में क्या कहा, कौन सा गलत कहा, कौन सा सही कहा। माननीय मुख्यमंत्री महोदय, हमें इतना छोटा आप समझने की कोशिश नहीं करेंगे। हमारे जैसे अगर दस नौजवान बिहार में आगे आ जाएंगे ना, आपकी तख्ता हिल जाएगी। और इस बार हिलनी तय है, ये भी आप जान जाइए, क्योंकि इन लोगों का पाप, जो जहरीली शराब से मरे हैं लोग, उसका पाप आपको मिलेगा, आपको पाप पड़ेगा। हम उस परिवार से आग्रह करेंगे, आप थाना में चलिए, माननीय मुख्यमंत्री महोदय पर एफआईआर दर्ज करिए कि हत्या का दोषी यही है। आपका एक नियम लगाने के चलते इतने लोग मर गए, क्या नियम बनाने वाले पर कार्रवाई नहीं होनी चाहिए? आप जो चाहेंगे सो नियम बना दीजिएगा, ये अधिकार आपको है क्या? आप जो विधायक विधान परिषद विधानसभा में पास करा करके मंत्रिमंडल में लागू कर दीजिएगा, उससे जो फायदा होगा उसका श्रेय आप लीजिएगा, लेकिन उस नियम से जो नुकसान होगा उसका श्रेय कौन लेगा?
उसका श्रेय कौन लेगा माननीय मुख्यमंत्री महोदय? आप कहते हैं शराब नहीं पीने से गली में झगड़ा झंझट अब परिवार में नहीं होता है, इसका श्रेय आप ले रहे हैं, अच्छी बात है। लेकिन जो लोग मर जा रहे हैं जहरीली शराब पी से, उसका श्रेय कौन लेगा? विपक्ष के लोग। उसका श्रेय तो आप ही को लेना है ना। अब विपक्ष लोग आवाज उठाता है तो कहते हैं कि आप ही लोग बिकवाते हैं। शर्म करो माननीय मुख्यमंत्री महोदय, शर्म कीजिए आप। आपको इस तरह से नीच भाषा नहीं प्रयोग करना चाहिए, आपको इतना असंवेदनशील नहीं होनी चाहिए। आप अपने व्यवहार में बदलाव लाइए और बिहार की गद्दी छोड़िए। किसी अच्छे नेता को आप गद्दी को, गद्दी दीजिए जो बिहार की गद्दी चले। और आप असंवेदनशील भाषा का प्रयोग बंद करिए। और हम बिहार के साथ तमाम जनता से आग्रह करेंगे, हाथ जोड़ के निवेदन करेंगे कि टूना पांडे अपनी जान के परवाह किए बगैर आपके साथ कदम में कदम मिलाकर आगे चलने के लिए तैयार हैं। आप पटना कूच करें, एक समय निकाला जाए और पटना कूच करके मुख्यमंत्री निवास से मुख्यमंत्री जी को बाहर किया जाए, दिखाया जाए कि चलिए समाज में आप देखिए क्या इनके ऊपर बीत रही। आपके दारू माफिया के लोगों ने क्या जहरीली शराब बेच करके इन लोगों की घर का उजाड़ दिया, आपके पदाधिकारियों ने इनका घर उजाड़ दिया, आपके थाना प्रभारी एसपी ने इनका घर उजाड़ दिया। किस प्रकार के एक्साइज विभाग है, किस बात का पुलिस थाना है जब दारू आकर बिक जा रही है और आप कह रहे हैं कि जो पिएगा सो मरेगा और जो बेचेगा सो क्या करेगा, वो आपके गोदी में बैठेगा। चलिए माननीय मुख्यमंत्री महोदय, आपसे अनुरोध विनय करेंगे, निवेदन करेंगे, अपनी भाषा में संवेदनशीलता लाइए, असंवेदनशील नहीं बनिए। बिहार की जनता है, आपको गद्दी से उतारने में अब समय नहीं लगेगा, क्योंकि आप पाप का घड़ा भर गया है। और शिशुपाल भी एक समय था जिसका पाप का घड़ा भरा तो अंतिम में उसका क्या गति हुआ सब जानता है। तो शिशुपाल जैसे आपका पाप का घड़ा भर गया है और बिहार की जनता आपको गद्दी पर से उतार कर फेंकेगी। और बिहार की जनता से आग्रह करेंगे कि आप लोग थाना में एफआईआर दर्ज करिए, नहीं थाना प्रभारी दर्ज करता है आप हमें कहें, हम जन आंदोलन द्वारा वहां पर धरना प्रदर्शन भूख अनशन करेंगे। हमें अपनी जान की परवाह नहीं है। हमारे अगर एक जान नहीं रहने से अगर बिहार की लाखों करोड़ों की जान बच जाती है तो इससे बड़ी खुशी और क्या होगी। माननीय मुख्यमंत्री महोदय को सबक सिखाना है। चलिए यही बात कहते हुए हम आप लोगों से आग्रह लेते हैं और ये आशा रखते हैं कि आप आगे बढ़ेंगे।
देश और दुनिया की ऐसी ही खबरों को पाने के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ। और हाँ, अगर आप वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को लाइक करें और अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अपने कमेंट जरूर।